मानने वेर सिंग जी 5 मिनट क्योंकि कोई रहती नहीं है ना किसी छोटे मोटे फायते की गुंजाईश से में रखी गई है यह पहली बार है जिरिए मट में कुल राजसिक खर्चोर फित्य घाटे का उलेक नहीं है बजट में गाओं गरिब और किसान की भी चिंटा नहीं इसने रिखती है है आम आदमी पर बोज डाला गया है इसमें मन रहेगा मिड़े मील स्वास्ट्य सेवा अनुसी जाती जन जाती और महिलाओं के लिए कोई भी योजना और आवन्ठी तनाची का जिक्र नहीं किया गया है महुदय मैं किर्शी के बारे में और किसान के बारे में कहना चाहूंग क्योंकि जैसा कि माने वित्मंत्री जी ने कहा है अपने वजट में कि हम किसानों की आय दुगना करेंगे कैसे करेंगे इसके बारे में कोई योजना तो बताई नहीं है महुदय हमारा देश किर्शी प्रदान देश है लगवख 70% देश की जनसंख्या का भाग किर्शी पर निर्वर करता है और देश की तरक्की गाओं खल्यान से हो करके जाती है यदि गाओं खुसाल है तो सहर खुसाल होंगे और गाओं और सहर दोनों खुसाल होंगे तब पुरा देश खुसाल होगा तब ही देश की तरक्की संबब है क्योंकि जब किसान के पास पैदा होता है उसके उसकी फसल का बाजी मूले मिलता है तो मकान मनाता है मकान मनाएगा तो दुकानदार पर जाएगा सर्या सिमन्ट खरीदेगा साधी करेगा तो जेवर कपड़ा खरीदेगा तो ब्यापार भी चलेगा इसलिए सरकार को किसानों की तरफ ज़्यादे ध्यान देना चाहिए आज किसान सबसे ज़्याद घाटे में है किसान की जो फसर पर उत्वादन लागत आती है उसका मूल्य उससे नहीं मिला है पिछले पांस साल पहले भी सरकार ने वायदा किया तक हम किसान की आए डेड़ गुना करेंगे इस बार कह दिया कि दो गुना करेंगे कैसे करेंगे इसके बारे में सरकार ने कोई उपाय नहीं किया है कोई योजना नहीं मनाई है आज किसान माँ ठत्या करना है तो इसलिए हमें किसानों की तरफ सोचना होगा क्योंकि किसान को यदि हम आगे बढ़ाएंगे तो देश आगे बढ़ेगा इसके साथ साथ मैं बताना चाहूंगा सिक्सा के बारे में सिक्सा के बारे में बजट में कोई ज़्यादर प्रोविजन नहीं किया है 94,853 पैंट 64 करोड का प्रोविजन किया है किन्तु इसमें सिक्सा के मामले में जो आज सबसे ज़्यादे हालत ख़सता है और प्राइमरी एजुकेशन की है एक तरब तो हम ये कह रहे हैं कि सिक्सा के इस तरको हम ब्रूप में नमबर एक पर करेंगे भारत को आप कैसे करेंगे जब प्राइमरी में ही बच्चों को नहीं पढ़ा जा रहा है एक तरब तो माने सद्दस्यों ने कहा है कि मोधी सरकार पूरे देश में सबको एक समान करना चाती है यदि आप में हिम्मत है यदि आप करना चाते हैं यदि आपके अनुस जाती जन जाती के प्रती आस्ता है उनको बराबरी पर लाना चाहते हैं तो आप पूरे देश में शिक्सा को एक समान करें शिक्सा को एक समान करें एक जैसी प्रिणारी हो तब यह अपना सकते हैं तब मैं संजुगा आप पढ़ा जाती तो कैसे परावियाप कर रहे हैं तो पूरे देश में एक समान जैसी सिख्षा करो तब हम मानंगे आप सेस्टी के हितासी हैं दूसरा जो छात बृति जाती है केंसे प्रिद्यसों को आज पूरे देश में उच्छ शिक्षा में और मधर शिक्षा में जो संद्री कर लेते हैं और एडमिशन हो जाता है एडमिशन फीसने जाती है जो मालिक है वो बोलते हैं कि आपको हम आप पास करनो डिगरी देदेंगे जब सरकार से पासाने जाता है तो उनकी डिगरी नहीं मिलती तो इसलिए मैं चाहूँगा कि छात प्रिटी समय पर पोच इसके साथ साथ आज आरक्षन अभी तक जेश को आजाद हुए 70-32 साल हो गए अभी तक आरक्षन पूरा नहीं किया है बैक लोग खाली पड़ा है मैं निवदन करूँगा कि सरकार को बैक लोग पूरा करने हैं करना चाहिए जिससे की बेरोजगारी समाथ हो जाएगी मानेव और मैं निवदन करूँगा कि आज बजट में कहा गया है कि रेलवे में पहले से तो आपने वह सारे भी भागों को प्राइवेट सेक्टर में दे दिया आपने रेलवे को कहा अभी बजट में कि इसमें भी हम प्राइवेट सेक्टर को देंगे तो प्राइवेट सेक्टर को कि दो रेक्षन की बेवस्न करने रहे हैं nhưng तक दो आती जीम करें मैं तो पिर उसमेacy स्थी लोगों का कहा भडा होब तहरा की लेगी इसलिए मिरा आप से निभैन में है कि आप रेंब को वैभ सक्व्ड डेना धेरे आप बजब कहा है तुआ निद्ल डेते समय आप आरक संकी बेवस्ता करें जिससे की अनुस जाती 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 किसे लोगों की नोक्रीश में लगा है आज अपने यह आपका समय खत्म हो चुका है तो एक मिनट रूगा ज्यादा नहीं अंतिम बात क्या करके करके अपनी बात समात करूँगा आज पूरे देश में सरकारी विभागों में आउट्सोर्सिंग प्रणा नहीं लियाए ठेका प्रता लियाए क्योंकि आप उद्ध्यों मत्यों को ठेका दे रहे हैं सरकारी विभागों का जो इंगीनियर है हमारा जो एक लाग नोकरी पाता है आप ठेके की प्रस्ता कर दिए वहाँ पर 20-वी सजार पर आप लोगों को लख रहे हैं जो ट्रेंड भी नहीं है उससे बेरोजगारी और बढ़ नहीं है तो मैं चाहूँगा कि इस और भी ध्यान देना चाहिए आज बेरोजगार जो बढ़ लगी है आज जब पैट्रोल डीजल के दाम बढ़ा दिये तो बहारा बढ़ेगा बहारा बढ़ेगा तो रोजमर्रा की बस्ता महिए होगा तो इसकी मां गरीबों को पड़ेगी तो मैं कहना चाहूँगा कि डीजल पर इतनी महनाई मत बढ़ाईए गा क्योंकि इससे पूरे देश की बवस्ता चलती है बारे से तो आप गरीबों के हित ऐसी है तो इसलिए यह बज़त गरीबों का हित्ता नहीं है किसानों का हित्ता नहीं है यह बज़त उद्योग बच्चों के हित्ता है इसलिए मैं निमदल करूआ यदि आपको गरीबों की चि आपने बाद